हाय फ्रेंड्स, कैसे आप? दोस्तों, ये जो मेरा कैमरा है सोनी कंपनी का अल्फ़ा सिक्स फोर डबल ज़ीरो, इसके साथ ये ओरिजिनल जो बेल्ट सोनी कंपनी का मिलता है वो मेरे पास है। और आप देख सकते हैं कि ये जो बेल्ट है इसकी जो अभी क्वालिटी है वो मैं कह सकता हूँ कि ठीक ठाक ही है। जो ओरिजिनल बेल्ट आता है आप देख सकते हैं सोनी का इसमें ब्रांडिंग है। और ये जो कैमरा है सोनी का ए सिक्स फोर डबल ज़ीरो, तो ये दो साल के बाद भी ये अच्छी तरह से काम कर रहा है। इसका जो बेल्ट है वो भी काफ़ी ठीक है। इसकी जो लंबाई है वो थोड़ी कम है, मगर सबसे बड़ी समस्या ये आती है इसकी जो लॉकिंग सिस्टम जो है आप देख सकते हैं ये कैमरा को इस तरह से इसमें लॉक होता है। तो जब भी मैं ये कैमरा गैम्बल के ऊपर मैं इसको लगाना चाहता हूँ तो ये बेल्ट उसमें से निकालना और वापस इसमें लगाना, इसमें काफ़ी समय दोस्तों जाता है और एक बहुत ही बड़ी समस्या मैं कह सकता हूँ मेरे लिए है। बाकी इस बेल्ट में बाकी बाकी तो कोई कमी नहीं है। तो मैंने ये सोचा कि ये जो बेल्ट है, अगर इस बेल्ट के लिए मैं कोई क्विक रिलीज सिस्टम में कोई लेके आता हूँ और इस बेल्ट को मैं इसका इस्तेमाल करता हूँ तो शायद मुझे ज़्यादा आसानी होगी। तो दोस्तों इसीलिए मैंने मुंबई जाके जो पिक डिज़ाइन के जो कॉर्ड एंकर आते हैं वो मैंने मुंबई में जाके ख़रीदे। और इस कैमरा के साथ आप देख सकते हैं इस तरह से ये जो लॉक सिस्टम इसमें है, तो मुझे लगा कि ये जो एंकर हैं आप देख सकते हैं कि ये कॉर्ड एंकर हैं पिक डिज़ाइन के, और करीबन इसकी जो प्राइस है ये चार एंकर की वो करीबन चौबीस सौ रुपये इसकी प्राइस है। तो ये मैंने ख़रीदे और मुझे लगा कि ये जो एंकर है इसका मैं इस्तेमाल अपने ये जो बेल्ट है ओरिजिनल बेल्ट के साथ कर सकता हूँ। मगर दोस्तों ये जो एंकर है इसमें डायरेक्ट लगते नहीं है और इसका जो लॉक सिस्टम दूसरा जो आता है वो इसके साथ मुझे मिला नहीं। तो फिर दोस्तों मुझे ये हिफिन कंपनी का जो है ये अलग से एक मुंबई में ये एक स्ट्रैप मैंने ख़रीदा। और आपको पता है कि दूसरे जो कंपनी के जो है ब्रांडेड, जैसे आपको पता है पिक डिज़ाइन के जो स्ट्रैप हैं उनकी जो कीमत है करीबन पाँच हज़ार रुपये से लेके छः हज़ार उनकी कीमत है। तो इतने बजट तो अपना नहीं था। तो फिर मेरे मैंने जो एंकर लिए थे, जो कॉर्ड एंकर थे, जो चौबीस सौ रुपये में मैंने खरीद खरीदे थे, तो वो बेकार चले जाते। तो इसीलिए दोस्तों फिर मैंने हिफिन कंपनी का ये जो है ये एक slide camera buckle neck shoulder strap कहते हैं, तो वो इसे मैंने ख़रीदा है। और करीबन मुंबई में मैंने इसे बारह सौ रुपये में मैंने इसे ख़रीदा है। इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है आप देख सकते हैं कि काफ़ी अच्छा है। इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी है। और जैसे मैंने कहा कि इसमें जो क्विक रिलीज सिस्टम जो है वो इसके अंदर है, ये लॉक इसके अंदर जो है वो इसमें हो जाते हैं। और इसकी जो लंबाई है वो भी हम कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो ये एक जो बेल्ट है, मैं कहूँगा slide camera buckle neck belt इसे कहते हैं। तो आप देख सकते हैं इस तरह से इसके अंदर ये प्लेट होती है, इसमें ये हुक होता है और ये जो कॉर्ड एंकर है ये इस तरह से इसके अंदर जाके लॉक हो जाते हैं। तो आसानी से हम इसमें से जो है अपना कैमरा जो है वो रिलीज़ कर सकते हैं और वापस चाहिए तो हम लगा सकते हैं। तो ये क्विक रिलीज़ जो ये जो सिस्टम है मुझे बहुत ही अच्छी लगी और दोस्तों इसलिए मैंने इसे ख़रीदा है, क्योंकि जब भी मैं गैम्बल में इस्तेमाल करता हूँ कैमरा तो बेल्ट जो होता है वो निकालना पड़ता है और वापस अपना गैम्बल का काम होने के बाद जो अपना स्ट्रैप है कैमरा को वापस लगाने में काफ़ी आसानी हो। तो आप देख सकते हैं कि ये जो कैमरा स्ट्रैप है इसमें जो है वो इसकी लंबाई काफ़ी, इसकी जो लंबाई बहुत ज़्यादा है। ये जो इसकी जो लेंथ है ये मैक्सिमम 162 सेंटीमीटर इसकी लंबाई है और मिनिमम जो इसकी लंबाई है वो एक सौ छः, एक सौ छः सेंटीमीटर इसकी जो है वो लंबाई है। और ये जो स्ट्रैप है इसको हम एडजस्ट कर सकते हैं, इसकी जो लंबाई है उसको हम एडजस्ट कर सकते हैं। ये सबसे अच्छी बात मुझे लगी है। ये जो इसमें मटेरियल यूज़ किया है वो सिंथेटिक है, तो काफ़ी अच्छा और सॉफ्ट ये मटेरियल आप देख सकते हैं कि इस बेल्ट में है। और मैंने देखा है कि ये जो बेल्ट है एक तरह से बहुत ही आसानी से आप इसको जो है वो अगर हम आपको फ्रंट में आपको कैमरा लगाना है गले में तो आप लगा सकते हैं। उसके अलावा अगर क्रॉस में आपको कैमरा लगाना है शोल्डर पे तो आप इसको लगा सकते हैं। यानी जो कैमरा है अलग-अलग तरह से आप इसमें लगा सकते हैं। और जैसे मैंने कहा कि कॉर्ड एंकर इसमें जो ये दिए हैं इसमें ये करीबन ये जो है 90 किलो का वज़न ले लेते हैं। तो आप देख सकते हैं ये दो जो ओरिजिनल बेल्ट है नीचे वाला सोनी का और ऊपर जो ये बेल्ट है इसमें क्या फ़र्क है। तो काफ़ी मैं कहूँगा कि इसमें फ़र्क है और बहुत ही अच्छा मुझे लगा कि ये जो स्ट्रैप है कम कीमत में मुझे मिल गया है, नहीं तो मेरे ये, ये जो एंकर हैं ये काफ़ी मेरे बेकार चले जाते। और आप देख सकते हैं कि इस तरह से ये इसके अंदर कैमरा के अंदर ये इस तरह से इसको हम इसमें फ़िक्स कर सकते हैं। और जैसे मैंने कहा कि 90 किलो वज़न ये उठा सकते हैं, ये सबसे अच्छी बात मुझे इस जो है ये कॉर्ड एंकर की मुझे लगी है। तो ये जो एंकर है अभी मैं इसको अपने स्ट्रैप में लगा लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कि कुछ इस तरह से ये जो है ये जो स्ट्रैप है वो हमें दिखाई देता है। और जैसे मैंने कहा कि हिफिन का, हिफिन कंपनी का जो बक्कल नेक शोल्डर स्ट्रैप है वो इस तरह से हमें दिखाई देता है। और मेरा जो ओरिजिनल जो, जो कैमरा बेल्ट है जो आप देख सकते हैं वो जो है वो आपको वो भी दिखा देता हूँ कि इसके सामने वो कितना छोटा और आ, ये साधारण सा इसके साथ मिलता है। तो ये आप देख सकते हैं ये कुछ इस तरह से ये जो ओरिजिनल है वो हमें दिखता है। तो दोस्तों आप बताइए कि आपके पास भी इस तरह से कोई जो कैमरा स्ट्रैप है तो कौन सा है और आपको ये जो कैमरा स्ट्रैप है हिफिन कंपनी का वो कैसे लगा। दोस्तों मिलते हैं।